Welcome to सपनों का रहस्य। हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का रहस्य पे स्वागत करते हैं। आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर पहाड़ से नीचे उतरना या पहाड़ से गिरना। अगर कोई व्यक्ति सपने के अंदर ये देखे कि वो पहाड़ से नीचे उतरा है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला रियल लाइफ के अंदर जिस स्टेज पर है, जिस स्टेज पर वो लाइफ बिता रहा है, उस स्टेज से वो नीचे गिरेगा। यानी अगर सपना देखने वाला स्टूडेंट है तो वो अपनी शिक्षा में जिस क्लास में वो रीडिंग कर रहा है उसमें उसे सफलता नहीं मिलेगी। और अगर कोई व्यक्ति बिजनेस करता है तो उसको बिजनेस में लॉस मिलेगा। और अगर कोई व्यक्ति जॉब करता है तो उस जॉब के अंदर उसे सस्पेंड या टर्मिनेट होना पड़ेगा। अलबत्ता अगर सपना देखने वाला ये देखे कि उसको किसी ने पहाड़ पर से धक्का दिया है तो इसका मतलब है कि वो व्यक्ति जिसने आपको धक्का दिया है, अगर आप उसे जानते हैं तो वही व्यक्ति आपकी लाइफ के अंदर टेंशन और परेशानी खड़ी कर रहा है जो आपको सफलता नहीं पाने दे रहा। लेकिन अगर आप उसे नहीं जानते हैं तो फिर अनजान व्यक्ति, कोई ऐसे व्यक्ति जिनका आपसे कोई ताल्लुक नहीं है, वो आपके रास्ते में रुकावट पैदा कर रहे हैं। और अगर आप ये देखें कि आपको किसी ने सपने में धक्का नहीं दिया बल्कि खुद ही पहाड़ से गिरे हैं, तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो अपने ही कामों की वजह से अपने ही हाथों अपने लिए गड्ढे खोदेगा और अपनी सफलता के आगे खुद ब्रेक का कारण बनेगा। मैं आशा करता हूं कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने। सपनों का रहस्य से अनुमति चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ। Welcome to सपनों का रहस्य। हम अपने सभी दर्शकों को उनके सपने की व्याख्या के फेवरेट चैनल सपनों का रहस्य पे स्वागत करते हैं। आज हम जिस मुद्दे पे चर्चा कर रहे हैं वो है सपने के अंदर पहाड़ से नीचे उतरना या पहाड़ से गिरना।
अगर कोई व्यक्ति सपने के अंदर ये देखे कि वो पहाड़ से नीचे उतरा है तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला रियल लाइफ के अंदर जिस स्टेज पर है, जिस स्टेज पर वो लाइफ बिता रहा है, उस स्टेज से वो नीचे गिरेगा। यानी अगर सपना देखने वाला स्टूडेंट है तो वो अपनी शिक्षा में जिस क्लास में वो रीडिंग कर रहा है उसमें उसे सफलता नहीं मिलेगी। और अगर कोई व्यक्ति बिजनेस करता है तो उसको बिजनेस में लॉस मिलेगा। और अगर कोई व्यक्ति जॉब करता है तो उस जॉब के अंदर उसे सस्पेंड या टर्मिनेट होना पड़ेगा। अलबत्ता अगर सपना देखने वाला ये देखे कि उसको किसी ने पहाड़ पर से धक्का दिया है तो इसका मतलब है कि वो व्यक्ति जिसने आपको धक्का दिया है, अगर आप उसे जानते हैं तो वही व्यक्ति आपकी लाइफ के अंदर टेंशन और परेशानी खड़ी कर रहा है जो आपको सफलता नहीं पाने दे रहा। लेकिन अगर आप उसे नहीं जानते हैं तो फिर अनजान व्यक्ति, कोई ऐसे व्यक्ति जिनका आपसे कोई ताल्लुक नहीं है, वो आपके रास्ते में रुकावट पैदा कर रहे हैं। और अगर आप ये देखें कि आपको किसी ने सपने में धक्का नहीं दिया बल्कि खुद ही पहाड़ से गिरे हैं, तो इसका मतलब है कि सपना देखने वाला जो है वो अपने ही कामों की वजह से अपने ही हाथों अपने लिए गड्ढे खोदेगा और अपनी सफलता के आगे खुद ब्रेक का कारण बनेगा। मैं आशा करता हूं कि आपका सपना आपके लिए अच्छी व्याख्या बने। सपनों का रहस्य से अनुमति चाहेंगे, फिर मिलेंगे किसी नए सपने की व्याख्या के साथ।